कोरोना के संक्रमन को रोकने के लिए देश भर में लॉकडाउन है इस बीच गरीब और आसहाए लोगों के सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो चुका है इसे में सरकार के साथ सामाजिक संस्थाएं और साथी समाज से वी आगे आकर इनकी लगातार मदद कर रहे हैं इसी कड़ी में राजधानी जैपूर में आचार एहस्ती मेडिकल रिलीफ ट्रस्ट और पारस कोहार ट्रस्ट के ओर से जरुरत मंदों की मदद की जा रही है और पहले दिन से प्रतिदिन आच हजार से अधिक खाने के पैकेट तैयार किये जा रहे हैं समाच से वे विनोद लोधा ने बताया कि आचार एहस्ती मेडिकल रिलीफ ट्रस्ट और पारस कोहार ट्रस्ट के ओर से साल 2002 से जैन रसोई चलाई जा रही है जहां रियायती दर पर लोगों को खाना मुहया करवाया जाता रहा है वही कोरोना वाइरस के प्रकोप के चलते मुखेमंतरिया शोग गहलोत ने आहवान किया था कि प्रदेश में किसी को भूका नहीं सोने दिया जाए जिसके बाद जैन रसोई में अब दो हजार खाने के पैकेट और बढ़ा दिये गए हैं और साथ ही अब जैपुर में दस हजार लोगों को जैन रसोई का खाना उपलब्द करवाया जा रहा है जारन खाना बनाने और वित्रण में हर तरह की सुरक्षा का ध्यान रखा जा रहा है जाता है नगर निगम के माध्यम से तीन जगे मारे कंट्रोल रूंे बने वुए नगर निगम में बना ऊब है रोशाव मां बैढ़ते हैं बहली रिपोट हमारी जैनर्य सोई की प्रश्ट और पार्सक्वार्ट ट्रस्ट दोनों मिलकर यह चीज़ को चला रहे हैं और पहले हम करोना चालू हुआ तो उससे पहले हम सबस्टाइड रेट में हम इसको देते थे रियाईती दरों पर हम देते थे लेकिन जब से कोरोना चालू हुआ और माननी यह मुख्यमत्र अशुक जी गहलोत का अवान हुआ कि अपने प्रदेश पे कोई भी भुका नहीं सोना चाहिए उस बात को ध्यान में रखते हुए हमने यहां पे जो लगबग पहले एक अजार खाने से चालू किया और आज हम साड़े आठ अजार खाने तक पहुंच गए हैं बहुत धान हमारों को सहयोग मिलता है यहां पर गुरूद भी आते हैं अपने इसाब से कभी सो कभी दो सो चार सो पेकर ले जाते हैं बाकी हम वो भी अपने पैसे खुद देते हैं बाकी नीशुल्क यह सारे खाने बढ़ते हैं